हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी कैसे हो? आप सभी अच्छे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं, पहली वाली क्लास में हमने बात की थी ग्राम पोड बोरर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। और आपको पता ही है, रोचक कहानियों के साथ साथ हम स्टार्ट करते हैं, रोचक कहानियों के साथ साथ हम समाप्त भी करते हैं। और आपको पता है हर चीज़ आपको समझ में आ रही है। हम बात करने वाले हैं पहले वाली क्लास के अंदर लोकस्ट इतना शानदार तरीके से आपको मैंने समझाया था, फड़का टीडा जिसको बोलते हैं, टीडी जिस दल बोलते हैं जिसको, उसकी मैंने आपको क्या क्या बताया था, उसका क्लासिफिकेशन मैंने आपको बताया था लोकस्ट का, ग्रास होपर जिसको बोलते हैं। क्लासिफिकेशन के बाद में मैंने आपको बताया था कि तीन प्रजातियां भारत के अंदर लोकस्ट की पाई जाती हैं। प्रवासनीय टिड्डी पाई जाती है, माइग्रेटरी जिसको हम बोलते हैं, बम्बैया टिड्डी बोला जाता है, पतंगा सक्सीनेटा जिसको हम बोलते हैं, और एक डेजर्ट लोकस्ट पाया जाता है। तीनों प्रजातियों के बारे में हमने बात की। फिर इस लोकस्ट की फेज होती है, दो फेज होती है, एकल फेज होती है और यूथी फेज होती है, ग्रेगेरियस फेज होती है और आपको पता है, और एकल फेज फेज होती है। एकल फेज के अंदर सिंगल जो होते हैं, जैसे राम जी का घोड़ा जिसको हम जानते हैं, साधारण फड़किया होता है, सिंगल रूप में पाया जाता है, एकल रूप में पाया जाता है। जबकि युति फेज में सघन प्रजनन होता है, सघन प्रजनन होने के बाद में समूह के रूप में वो पाए जाते हैं। फिर इसके लाइफ साइकिल के बारे में बात की, होस्ट प्लांट के बारे में बात किया, और उसके बाद में मैनेजमेंट के बारे में बात की पहले वाली क्लास के बारे में। और लास्ट में हमने डिस्कस किया था कि हम जो पढ़ने वाले हैं आज हम पढ़ेंगे ग्राम पोड बोरर के बारे में। <clears throat> ग्राम पोड बोरर, एक वयस्क ग्राम पोड बोरर का डायग्राम आपके सामने दिखाई दे रहा है। और <clears throat> मैनुअली मैं बात करूं तो इसको किस तरीके से हमारे को समझना है, किस तरीके से हमें देखना है कि हमें सर अच्छे से समझ में आ जाए, आप ऐसे साधारण भाषा से, साधारण लैंग्वेज से आप हमें समझाने की कोशिश करें। तो सबसे पहले हम एक कहानी से शुरुआत करते हैं। सुनो एक बात, ग्राम पोड बोरर की बात करते हैं और एक कहानी को हम स्टार्ट करते हैं। एक किसान था और उस किसान ने पानी की कमी होने की वजह से अपने खेत के अंदर चना बोया। क्या बोया? चना। चना बोया। बारिश का टाइम था, चना बो दिया उसने। चलो बारिश के ऊपर ही डिपेंडेंट थे, उनके पास इरिगेशन नहीं था, पानी देने के लिए कुछ मुख्य रूप से कुएं और नलकूप नहीं थे, केवल बारिश के पानी के अकॉर्डिंग हम बात करें तो बहुत सारे चार पांच हेक्टर के अंदर उन्होंने तीन या चार हेक्टर के अंदर चना बो दिया। अब चने में सबसे ज्यादा प्रकोप करने वाला, सबसे ज्यादा खतरनाक जो इंसेक्ट होता है, जो लगने वाला जो इंसेक्ट होता है, जो सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाता है, वो ग्राम पोड बोरर हैं। उसी की हम कहानी के बारे में हम देखते हैं। किसान ने जब उन्होंने बो दिया, किसान ने जब खेत में चना बो दिया, तो चना बोने के बाद में लगभग एक डेढ़ दो महीने के बाद में जब उसमें फलियां आ रही थी, दो या तीन महीने के बाद में चने के अंदर पोड फॉर्मेशन होने लग गया। क्या होने लग गया? पोड फॉर्मेशन। और पोड बनने लग गया। पोड का मतलब क्या होता है? फली बनने लगी। क्या बनने लगी? फली। तो ग्राम पोड बोरर सबसे ज्यादा कौन सी अवस्था में नुकसान पहुंचाएगा? ग्राम पोड बोरर यानी कि पोड को नुकसान पहुंचाता है। जब फली बनती है, फली में दाने बनते हैं, एम्ब्रियो बनता है, तो उस कच्चे एम्ब्रियो को, उन कच्चे दाने को ये ग्राम पोड बोरर यानी जो लट होती है वो क्या करती है? नुकसान पहुंचाती है।
किसान के सामने समस्या आ गई क्योंकि उसकी खेत में ग्राम पोड बोरर जो है चने का फली छेदक है, जो चने की फली छेदक लट है वो ज्यादा क्या कर रहा था, विकराल रूप से आक्रमण कर रहा था। और धीरे धीरे उसको पता है कि हर फली एक पेड़ के दो या तीन, हम देखें एक पेड़ में एक या दो पेड़ के अंदर फली के अंदर वो ग्राम पोड बोरर है निश्चित रूप से। तो एक बड़ी समस्या हो गई थी। उस समस्या के निदान करने के लिए उन्होंने पहले सबसे पहले क्या देखा कि उन्होंने देखा कि कितना नुकसान हो रहा है हमारे खेत के अंदर। उन्होंने देखा कि नुकसान 50 परसेंट से ज्यादा हो रहा है। किसान ने क्या देखा, किसान ने यह ऑब्जर्वेशन किया है कि हमारे खेत में ये जो फली छेदक जो कीट है ये 50 प्रतिशत से ऊपर हमारा क्या कर रहा है, नुकसान कर रहा है। चिंता बढ़ गई किसान के। मैं इस पूरे ग्राम पोड बोरर को एक कहानी के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं ताकि आप अपनी लैंग्वेज में आपको अच्छे से समझ में आ जाए। <clears throat> उन्होंने सबसे पहले देखा कि कौन सी, उन्होंने देखा कि मुख्य रूप से तो ग्राम पोड बोरर ही है, चने का फली छेदक है और इसका आक्रमण हो रहा है, तो सर्वव्यापी नासी कीट है। अमेरिका तक की कपास में, अमेरिका में कपास में भी लगता है। तो हम बात करें तो ये तो ज्यादा नुकसान करेगा। तो ऐसी कंडीशन में उन्होंने आइडेंटिफिकेशन किया और फिर उसकी लाइफ साइकिल उसको पता थी, लाइफ साइकिल के बारे में बात किया तो उसने देखा कि इसकी जो लट प्रावस्था है वो सबसे ज्यादा क्या करती है, नुकसान पहुंचाती है। ऐसे देखकर चिंताएं बढ़ गई, किसान की चिंताएं बढ़ गई। तो सबसे पहले तो उन्होंने क्या किया कि अब उन्होंने जैविक प्रबंध नहीं है उसके सामने, सस्य प्रबंध नहीं है उसके सामने, तो रासायनिक केमिकल प्रबंध करने की कोशिश की। क्लोरोपायरोपोस, मेलाथियोन, जितने भी इंसेक्टिसाइड हैं, इंसेक्ट को मारने वाले हैं, उनको उनको उन्होंने क्या किया, गांव की दुकान से जो इंसेक्टिसाइड की शॉप है वहां से खरीद कर उन्होंने रासायनिक प्रबंध किया। तो इस तरीके से ये जो नुकसान पहुंचाता है उसके बारे में भी हम डिस्कस करने वाले हैं। देखो ग्राम पोड बोरर का हम बात करें तो ग्राम पोड बोरर के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो ग्राम पोड बोरर जो है इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, इसका वैज्ञानिक नाम। इंपॉर्टेंट क्या नाम है, वैज्ञानिक हो, हेलिकोर्पा आर्मीजेरा। हेलिकोर्पा आर्मीजेरा इसका क्या नाम है, साइंटिफिक नाम है। क्या नाम है, हेलिकोर्पा आर्मीजेरा। क्या नाम है इसका, हेलिकोर्पा आर्मीजेरा। गण इसका क्या है, गण इसका कौन सा है, लेपिडोपटेरा गण है। कौन सा गण है इसका, लेपिडोपटेरा गण है। और इसकी जो फैमिली है नोक्टियूडी है। फैमिली कौन सी है, नोक्टियूडी है। और यही एग्जाम में पूछा जाता है, यही एग्जाम में क्या होता है, पूछा जाता है कि इसकी जो फैमिली है कौन सी है, नोक्टियूडी है। वैज्ञानिक नाम हेलिकोर्पा आर्मीजेरा, गण लेपिडोपटेरा, कुल इसका नोक्टोडी नोक्टियूडी है। ये एक सर्वभक्षी कीट है और सर्वव्यापी नाशी कीट है। सर्वभक्षी कीट है, सभी का भक्षण करने वाला सर्वभक्षी कीट और सर्वव्यापी नाशी कीट है। अमेरिका में एक कपास का अत्यंत विनाशकारी कीट है, ध्यान रखना। अमेरिका के अंदर हम बात करें, अमेरिका के अंदर बात करें तो अमेरिका में एक कपास का अत्यंत विनाशकारी कीट है, अत्यंत विनाशकारी अत्यंत विनाशकारी क्या है? कीट है। यहां पर इसे कॉटन वोलवर्म के नाम से जानते हैं। इसे किस नाम से जानते हैं? कॉटन वोलवर्म के नाम से जानते हैं। ध्यान रखना, कॉटन वोलवर्म के नाम से जानते हैं इस कीट को। इसे किस नाम से जाना जाता है? कॉटन वोलवर्म के नाम से जाना जाता है। तो क्लासिफिकेशन है, ये पहला पॉइंट अपना क्या है? क्लासिफिकेशन। और क्लासिफिकेशन में हमने क्या देखा है? साइंटिफिक नाम हेलिकोर्पा आर्मीजेरा देखा है। उसके बाद में इसका गण लेपिडोपटेरा है, कुल इसका नोक्टोडियो कुल है, और ये सर्वभक्षी कीट है और सर्वव्यापी, यानी कि सभी फली को, तने को, पौधों की पत्तियों को, सभी को खाने वाला कीट है, इसलिए इसे सर्वभक्षी या पोलीफेगस कीट के नाम से जाना जाता है। भारत में इसे तो ग्राम पोड बोरर के नाम से जाना जाता है, क्योंकि भारत में सबसे ज्यादा कपास बहुत कम होता है, तो हम देखें तो कपास हम देखें तो सबसे ज्यादा ये चने पर लगता है, क्योंकि दलहनी फसल है चना, तो इसलिए इसको ग्राम पोड बोरर के नाम से जाना जाता है। और यही प्रजाति अमेरिका में कपास पर अत्यंत विनाशकारी प्रजाति है। <coughs> अमेरिका में जो कॉटन होता है उस कॉटन पे सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचे वाले और विनाश करने वाला जो कीट है, इंसेक्ट है, वो ग्राम पोड बोरर ही है, जो अमेरिका में इसे कॉटन वोलवर्म के नाम से जानते हैं। <coughs> अमेरिका में इसे किस नाम से जानते हैं? कॉटन वोलवर्म के नाम से जानते हैं, कॉटन वोलवर्म के नाम से जानते हैं। <coughs> तो ये आपको पता होना चाहिए। आगे हम बात करते हैं, अगली स्लाइड में हम देखते हैं। सर इसके लक्षण बता दो, हम इसका पहचान कैसे करें। लक्षण का मतलब होती है कि अब एक पर्टिकुलरली हमें आइडेंटिफिकेशन करना है, लक्षण या पहचान कैसे करनी है। पहचान के बारे में हम देखें तो पहचान कैसे करनी है, आइडेंटिफिकेशन कैसे करनी है। इसके वयस्क जैतूनी दूसर या लाल भूरे रंग के रात्रिचर शलभ होते हैं। देखो इसके जो वयस्क होते हैं इस तरीके की जैतूनी कलर, लाल भूरे दूसर कलर के होते हैं। ये देखो ये वयस्क दिखाई देता है। और रात्रिचर शलभ होते हैं, रात के अंदर घूमने वाले रात्रिचर कहलाते हैं, यानी कि ये जो रात्रिचर शलभ होते हैं, मौत जिसको बोलते हैं, और इस तरीके के दिखाई देते हैं। आपको दिखाई दे रहा है डायग्राम में, जैतूनी दूसर काले पीले भूरे रंग के आपको दिखाई दे रहे हैं। ये इसका आइडेंटिफिकेशन है। पूर्ण विकसित गिडार, इसके जो हानिकारक अवस्था कौन सी है? लट प्रावस्था, जिसको केटरपिलर बोलते हैं, जिसको क्या बोलते हैं? केटरपिलर बोलते हैं। और लगभग पैंतीस एम एम लंबे होते हैं। कितने एम एम लंबे होते हैं? यदि लेंथ के बारे में हम बात करें, लेंथ के बारे में, लेंथ के बारे में हम बात करें तो लेंथ कितनी होती है? 35 एम एम क्या होते हैं ये लंबे होते हैं, 35 एम एम लंबे होते हैं। और इनका रंग हल्का पीला हरा और हल्का पीला भूरा होता है। ध्यान रखना, इनका रंग कौन सा होता है? हल्का पीला, हल्का पीला हरा और हल्का पीला भूरा होता है, यानी कि लाइट येलो ब्राउन कलर का होता है। याद रखना, लाइट येलो ब्राउन कलर का होता है।
light yellow brown colour तथा पार्श्व में लंबवत पट्टियां पाई जाती है। पार्श्व में हम बात करें तो जो पार्श्व होती है उसमें क्या पाई जाती है, लंबवत पट्टियां पाई जाती है। क्या पाई जाती है, लंबवत पट्टियां पाई जाती हैं और ये आपको पता होना चाहिए। <clears throat> तो इसके वयस्क जो होते हैं जैतूनी दूसर लाल भूरे रंग के रात्रिचर सुलभ होते हैं। पूर्ण विकसित कैटरपिलर जो होती है, पूर्ण विकसित कैटरपिलर लगभग 35 mm लंबे होते हैं और इनका हल्का पीला हरा या हल्का पीला रंग कैटरपिलर का, कैटरपिलर का हम देखो, देखो वयस्क का तो आपको रंग मैंने बता दिया कि वयस्क का तो इस तरीके का होता है। देखो वयस्क जैतूनी कलर दूसर काले पीले रंग का होता है, देखो व्हाइट कलर भी दिखाई दे रहा है बीच में, जैतूनी कलर दूसर कलर भी दिखाई दे रहा है, ये वयस्क है। लेकिन इसकी कैटरपिलर लार्वा अवस्था के बारे में बात करें तो वो जो कैटरपिलर होती है 35 mm लंबे होते हैं और इनका रंग हल्का पीला और हल्का पीला भूरा, यानी कि हरा भी दिखाई देगा मिक्स में, हल्का पीला भी दिखाई देगा मिक्स में और ब्राउन कलर का भी दिखाई देगा। यानी कि आप देखने पर आपको इस तरीके का दिखाई देगा, हल्का पीला भूरा और हल्का हल्का हरा, हल्का पीला हल्का, हल्का पीला हरा और हल्का पीला भूरा, तो दोनों तीनों कलर मिक्स में दिखाई देंगे। और पार्श्व में लंबवत पट्टियां पाई जाएगी। यानी कि हम बात करें कि ये जो गिटार है, ये जो लट प्रावस्था है, इसके पार्श्व में से लंबवत, लंबवत हम बात करें तो लंबवत पट्टियां पाई जाती है। ये लंबवत पट्टियां कहलाती है। देखो ये कितने लंबा एम आई एम एम का लंबा है, ये गिटार कितनी एम एम की लंबी होती है, 35 एम एम लंबे होते हैं ये कैटरपिलर। यानी कि कैटरपिलर का बात करें तो लट प्रावस्था है, और लट प्रावस्था के बारे में बात करें तो इनके शरीर के ऊपर पार्श्व में लंबवत धारियां पाई जाती है। ये इसकी पहचान करने की है। वयस्क आपको दिखाई दे रहा है, वयस्क इस तरीके का पता रहा है, जैतूनी दूसरे और लाल भूरे रंग के रात्रि सुलभ होते हैं। <clears throat> तो ये तो ये आइडेंटिफिकेशन मैंने आपको बता दिया, पॉइंट आउट आपको मैंने डिस्कस कर लिया। अब हम कैटरपिलर के बारे में भी बात करेंगे, जब लाइफ साइकिल आएगी तो आपको लट भी बताई जाएगी कि देखो कैटरपिलर 35 mm लंबे होते हैं, हल्का हरा रंग और हल्का पीला रंग मिक्स में होता है और पार्श्व में लंबवत पट्टियां पाई जाती है। ये उस कीट की, कैटरपिलर की और वयस्क की पहचान करने का सबसे अच्छा तरीका है। <coughs> अब हम बात करेंगे इसके पोषक पौधों के बारे में। <coughs> सर पोषक पौधे क्या होते हैं? होस्ट प्लांट। होस्ट प्लांट से मतलब होता है कि वो कीट सबसे ज्यादा किस कौन से पौधों पर नुकसान पहुंचाता है। तो देखो <coughs> चना, मटर, कपास, अरहर, मक्का के कच्चे बूटे, ज्वार, <coughs> भिंडी, टमाटर, तंबाकू आदि इसके प्रमुख पोषी पौधे हैं। देखो चना है, मटर है, कपास है, अरहर है, मक्का है, कच्चे बूटे हैं, जवार हैं, सूर्यमुखी हैं, भिंडी है, टमाटर हैं, तंबाकू आदि इसके प्रमुख पोषी पौधे होते हैं। इसके प्रमुख पोषी कौन से पौधे हैं आपको दिखाई दे रहा है, चना, मटर, कपास, अरहर, मक्का, बूटे, जवार, सूरजमुखी, भिंडी, टमाटर और तंबाकू आदि इसके प्रमुख पोषी पौधे हैं। <coughs> आगे हम बात करते हैं नुकसान और महत्व के बारे में। ये किस तरीके से नुकसान पहुंचाता है आपको डायग्राम के माध्यम से स्पष्ट दिखाई दे रहा है। A B C D E F, यानी कि आपको निश्चित रूप से समझ में आ जाएगा। ए वाला कॉलम हमारे को क्या कह रहा है, ए वाले कॉलम में पत्ती के ऊपर जो पत्ती होती है उसके ऊपर पोड के आस में ये लट दिखाई दे रही है कैटरपिलर। देखो इतनी बड़ी 35 एम एम बड़ी कैटरपिलर है जो हल्का हरा रंग लिए हुए, आपको जो पत्ती का कलर होता है हल्का हरा पीला रंग होता है इसका। दूसरी के अंदर ये लट क्या हो रही है, चल रही है, दूसरी के अंदर क्या चल रही है, चल रही है। उसके बाद में तीसरी में हम देखें तो फली के ऊपर, फली के ऊपर यानी कि पोड के ऊपर आ रही है। कौन सी किसके ऊपर आ रही है, पोड के ऊपर आ रही है। आपको यहां पे दिखाई दे रहा है, ये देखो पोड के ऊपर। उसके बाद में पोड के अंदर जाने की कोशिश कर रही है और अंदर जाकर जब ये फली होती है उस फली के पूरी अंदर प्रवेश कर जाती है। इस तरीके से लटकी होती है, आधी अंदर और आधी बाहर की तरफ। देखो ई वाले, डी वाले और ई वाले में, ये कॉटन के अंदर हम देखें तो और ये हम इसमें देखें तो चने में। तो ये ग्राम पोड बोरर का डायग्राम के माध्यम से इस तरीके से ये नुकसान पहुंचाता है। और इसकी जो कैटरपिलर अवस्था होती है, जो लट प्रावस्था होती है, वही सबसे ज्यादा क्या करती है, नुकसान पहुंचाती है। <coughs> तो देखो A B C D E F ऐसी कंडीशन आपको दिखाई दे रही है इसमें, और ये निश्चित रूप से आपको समझ में आ गया होगा। अब हम इसकी थ्योरी के बारे में डिस्कस करते हैं। थ्योरी इस इन्हीं में से हम देखते हैं। <clears throat> ये कीट लगभग पूरे वर्ष में सक्रिय रहता है। <clears throat> पहली बात तो ये जो कीट है पूरे वर्ष में क्या रहता है, सक्रिय रहता है। प्रारंभ में इस कीट की लट चने की पत्तियों पर, देखो प्रारंभ में आपको, प्रारंभ में पहली अवस्था यहां पे दिखाई दे रही है, पहली अवस्था आपको दिखाई दे रही है। और पहली अवस्था के अंदर आपको पता है प्रारंभ में फर्स्ट स्टेज के अंदर आपको दिखाई दे रही है, ये पत्तियों को नुकसान पहुंचा रही है। देखो डायग्राम में, यानी कि प्रारंभ में इस कीट की लट चने की पत्तियों पर वह कोमल टहनियों को नुकसान पहुंचाती है। पत्तियों के साथ साथ कोमल टहनियां जो होती है, पादप की कोमल टहनियां होती है, उनको नुकसान पहुंचा रही है प्रारंभ में।
तथा बाद में कलियों पर, फूलों पर तथा फलियों पर क्या करती है, आक्रमण करती है। यानी कि सर्वभक्षी है, फली पर, कली पर, टहनी पर, पत्ती पर, तना पर, सभी पर आक्रमण करती है, इसलिए इसे सर्वभक्षी कहते हैं। उसके बाद में पहले स्टेज में सेकंड स्टेज के बारे में हम बात करें तो सेकंड स्टेज में हम क्या करते हैं, ये फूलों पर देखो, फूलों पर पूछा रही है, ये फूल है और ये कलियां हैं, फलियां हैं, फलियों पर पूछा रही है। देखो ये फलियों पर, थर्ड में फलियों पर पूछा रही है, फोर्थ पर ये पूछा रही है फलियों पर। तो ऐसी कंडीशन में हम देखें तो फोर्थ कंडीशन में फसल में फलियां आ जाने पर सुंडी छिद्र करके अंदर घुस जाती है। फलियां आने पर देखो, फलियां आने पर ये देखो सुंडी, एक फली है मान लीजिए पोड है, तो ये अंदर प्रवेश कर जाती है। क्या कर जाती है, अंदर प्रवेश कर जाती है। देखो फली के अंदर प्रवेश कर जाती है तथा दोनों <coughs> अंदर घुस जाती है तथा दानों को खा जाती है। जो फली के अंदर जो दाने बनेंगे, जो फली के अंदर जो दाने बनते हैं, जैसे ऐसे दाने बनते हैं, उन दानों का क्या करती है ये लट, क्या करती है, इसे जाकर आधी अंदर आधी बाहर की तरफ लटकी होती है। देखो आधी अंदर और आधी बाहर की तरफ, और ये माउथ पार्ट से उन दानों को क्या कर जाती है, खा जाती है, जिससे दाने क्या हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। जिसमें आपको पांचवें नंबर, चौथे, पांचवें, छठे नंबर पर आपको स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है। देखो <coughs> छिद्र करके घुस जाएगी और सुंडी देखो ये कॉटन के अंदर है, लेकिन इसी तरीके से ये छिद्र करके अंदर की तरफ प्रवेश कर जाएगी। इसलिए याद रखना, नुकसान कैसे करती है, पूरे वर्ष में सक्रिय रहती है, प्रारंभ में कोमल टहनियों के ऊपर आक्रमण करती है, पत्तियों पर, उसके बाद में <coughs> तथा उसके बाद में कलियों, फूलों तथा फलियों पर क्या करती है, आक्रमण करती है। फसल में फलियों आ जाने पर सुंडी छिद्र करके अंदर घुस जाती है, सुंडी छिद्र करके क्या जाती है, अंदर घुस जाती है तथा दानों को खा जाती है। ठीक है, आगे हम बात करते हैं। इस प्रकार सभी दानों को नष्ट करके फलियों को खोखली कर देती है, सारे दाने को नष्ट कर अंदर प्रवेश कर जाती है। आपको मैंने अभी डायग्राम के माध्यम से बताया था कि ये अंदर प्रवेश कर जाती है लट कैटरपिलर, और संपूर्ण दानों को क्या कर जाती है, चटका जाती है, खा जाती है, जिससे वो नुकसान हो जाता है खेत के अंदर। जब फली के अंदर दाना ही नहीं बनेगा तो किसान क्या करेगा, क्या बेचेगा किसान, तो हानि तो हो ही रही है। फली में दाने नहीं बन रहे, दाने नहीं बन रहे तो दाने नहीं बनेंगे तो पोड नहीं बनेगा, फली नहीं बनेगी, फली में चना क्या, चना नहीं बनेगा, चना नहीं बनेगा, किसान बेचेगा क्या, क्योंकि पहली स्टार्टिंग अवस्था में ही ग्राम पोड बोरर उसको क्या कर जाती है, भक्षण कर जाती है। तो ये आपको पता होना चाहिए। इसके बाद में ये हमारे को दिखाई दे रहा है कि इसमें ये बता रहा है, देखो इस प्रकार के सभी दानों को नष्ट कर फलियों को खोखली कर देती है। एक सुंडी वयस्क बनने से पूर्व लगभग 40 से 50 फलियों को क्या करती है, नुकसान पहुंचा देती हैं। यानी कि हम बात करें एक सुंडी वयस्क बनने से पूर्व, एक सुंडी वयस्क बनने से पूर्व, एक सुंडी वयस्क बनने से पूर्व 40 से 50 फलियों को क्या करती है, नुकसान पहुंचा देती है। कितनी फलियों को? 40 से 50 फलियों का क्या करती है, नुकसान पहुंचा देती है। 40 से 50 फलियों को क्या करती है, नुकसान पहुंचा देती है। इसके बाद में चने के अतिरिक्त, चने के अतिरिक्त इस कीट की सुंडी टमाटर के फलों के अंदर घुसकर, चने के अतिरिक्त हम बात करें, चने के अतिरिक्त हम बात करें तो इस कीट की सुंडी टमाटर के फलों के अंदर घुसकर गुद्दे को खा जाती है। किसको खा जाती है? गुद्दे को भी खा जाती है ये। यानी कि कहने का मतलब ये कह रहा है कि इसके चने के अलावा भी हम बात करें टमाटर, टमाटर के बारे में डिस्कस करें, जब टमाटर के अंदर देखो रेड कलर का होता है तो ये सुंडी टमाटर के फलों के अंदर घुस जाती है इस तरीके से, और इसका जो गुद्दा होता है उसको क्या करती है, गुद्दा, गुद्दा होती है, इस गुद्दा को क्या करती है, खा जाती है। ये क्या है, लट, और इस तरीके से इस पे धारियां लगी होती है। तो कहने का मतलब ये टमाटर का जो फल फल है इस पे अंदर जाकर इसके गुद्दे को भी क्या कर देती है, अंदर घुसकर गुद्दे को खा जाती है तथा फल फलों में छेद कर देती है। फलों में क्या कर देती है, छेद कर देती है। तो इस तरीके से आपको पता होना चाहिए इन सभी के बारे में। और इस कीट का प्रकोप टमाटर में 30 से 60 प्रतिशत तक फल खराब हो जाते हैं। यानी कि ग्राम पोड बोरर तो नाम, क्योंकि ग्राम में तो ये नुकसान पूछाता ही पूछाता है, लेकिन इस कीट का प्रकोप 30 से 60 प्रतिशत तक फल, फल को क्या कर देता है। यानी कि हम बात करें रेशियो के बारे में तो 30 से 60 प्रतिशत तक फलों को क्या कर देता है, खराब कर देता है। फल को खराब हो जाते हैं, फल खराब हो जाते हैं इसके प्रकोप से। तो इस तरीके से ये नुकसान पहुंचाता है फील्ड के अंदर, खेत के अंदर। इस तरीके से ये क्या करता है, नुकसान पहुंचाता है। जीवन चक्कर, चने की फसल में प्रौढ़ शलभ नवंबर के प्रारंभ में दिखाई देने लगते हैं। इसी समय मादा शलभ मैथुन की क्रिया करके पौधे की कोमल और शीर्ष टहनियों, पत्तियों, कलिकाओं तथा फूलों पर अलग अलग अंडे देती हैं। आपको पता होना चाहिए कि चने की फसल में प्रौढ़ शलभ जो हैं, वयस्क शलभ जो हैं, वयस्क वयस्क शलभ है नवंबर के प्रारंभ में, नवंबर के प्रारंभ में दिखाई देने लगते हैं। और इसी समय मादा शलभ मैथुन की क्रिया करके, मादा क्या करती है, मादा मैथुन की क्रिया करके पौधे के कोमल और शीर्ष टहनियों को, पौधे के कोमल और शीर्ष टहनियों के पत्तियों को क्या कर देती है, कलियों को फूलों पर अलग अलग अंडे देने लग जाती है। यानी कि चने की इस फसल में प्रौढ़ शलभ नवंबर के प्रारंभ में दिखाई देते हैं और इसी समय मादा शलभ मैथुन की क्रिया कर पौधे के कोमल और शीर्ष टहनियों, पत्तियों, कलिकाओं, फूलों पर अलग अलग क्या देती है, अंडे देती है। <coughs> तो अंडे कहां देती है? <coughs> इसमें कोमल और शीर्ष टहनियों पर, पत्तियों पर, कलिकाओं पर, फूलों पर अलग अलग क्या करती है, अंडे देती है। पत्तियों पर, लीफ पर, और उसके बाद में टहनियों पर, पत्तियों पर, कलिकाओं पर ये अलग अलग क्या देती है, अंडे देती हैं। एक मादा अपने जीवन काल में 500 से 1000 अंडे देती हैं, यानी कि एक 500 से 1000 अंडे देती है। इन अंडों में 2 से 4 दिन में शिशु सुंडी से निकल जाती है। 2 से 4 दिन में शिशु किस में निकल जाती है, सुंडी में निकल जाती है। तो ये लाइफ साइकिल के बारे में हम डिस्कस करते हैं कि याद एक मादा अपने जीवन काल में 500 से 1000 अंडे देती है और इन अंडों में 2 से 4 दिन में शिशु सुंडी, यानी कि 2 से 4 दिन में कैटरपिलर बाहर निकल जाता, लट। अब देखो, अंडे से निकलने के बाद गिडार हल्के रंग की तथा 2 mm से 2.5 mm लंबी होती है। याद रखना, अंडे से निकलने के बाद में, अंडे से निकलने के बाद में गिडार हल्के रंग की, ध्यान रखना, गिडार हल्के रंग की तथा 2 mm से 2.5 mm लंबी होती है और अंडों से निकलते ही गिडार पौधे की कोमल पत्तियों को खाती है तथा थोड़ी विकसित होने पर फूलों तथा फलों को क्या करती है, खाने लग जाती है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि अंडे से निकलने के बाद में गिडार हल्के रंग की तथा 2 mm से 2.5 mm लंबी होती है और अंडों से निकलते ही गिडार पौधे की कोमल पत्तियों को खाती है तथा थोड़ी विकसित होने पर फूलों तथा फलों को खाने लग जाती हैं। और यहां पे पोड बोरर आपको दिखाई दे रहा है, हेलिकोर्पा आर्मीजेरा, हेलिकोर्पा आर्मीजेरा। यहां पे एडल्ट दिखाई दे रहा है आपको। <coughs> ये एडल्ट पत्तियों पर, टहनियों पर अंडे देती है, हल्के रंग के अंडे निकालने के बाद गिडार हल्के तथा 2 mm से 2.5 mm लंबी होती है। देने के बाद में ये 10 से 10 दिन के बाद में अंडे देने लग जाती है। <coughs> और दो से चार दिन के बाद में ये लार्वा स्टेज में बदल जाती है। ये अंडा किसमें बदल जाता है? लार्वा स्टेज में, यानी कि लट प्रावस्था में बदल जाता है। किसमें बदल जाता है? लट प्रावस्था में बदल जाता है। 18 से 25 दिन के बाद में ये फ्यूपा में बदल जाता है और पच्चीस, अठारह से 25 दिन में फ्यूपा में बदलेगा। उसके बाद 7 से 15 दिन में ये वापस एडल्ट में बदल जाता है और पूरे वर्ष क्या रहता है? सक्रिय रहता है। यानी कि हम डिस्कस करें तो देखो यहाँ पे इस लाइफ साइकिल को हम डिस्कस करें तो यहाँ पर देखो एक वयस्क जो है सात से आठ दिन के बाद में अंडे देने लगती है। अंडे क्या करती है? पत्तियों पर, टहनियों पर देती है। दो से चार दिन के बाद में अंडे लार्वल स्टेज में बदल जाते हैं और ये लार्वा 18 से 25 दिन के बाद में फ्यूपा में बदल जाती है और फ्यूपा वापस किस में बदल जाता है? एडल्ट में। यानी कि इसमें कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है। इसमें चार प्रावस्थाएं हैं। <laughs> अंडों से निकलते ही गिडार पौधे की कोमल पत्तियों को खा, खाती है तथा थोड़ी विकसित होने पर फूलों तथा फलों को खाने लगती है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि अंडे से निकलने के बाद में गिडार हल्के रंग की तथा दो एम एम से ढाई एम एम लंबी होती है और अंडों से निकलते हैं गिडार पौधे की कोमल पत्तियों को खाती है, थोड़ी विकसित होने पर फूलों तथा फलों को भी खाने लग जाती है। तो इस तरीके से ये मैंने आपको लाइफ साइकिल बताई, आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा लाइफ साइकिल के बारे में, ठीक है। और सबसे ज्यादा हानिकारक प्रावस्था कौन सी है? लार्वा स्टार लट प्रावस्था, ठीक है। तो इसका आप ध्यान रखना है, लट प्रावस्था इसकी क्या है? हानिकारक अवस्था है। सुंडी अपने सिर को फली में दसाकर दोनों दानों को खाती है। किसको खाती है? दानों को खाती है, दानों को, को खाती है, ध्यान रखना किसको खाती है? दानों को खाती रहती है तथा आधा शरीर बाहर और आधा बाहर लटका रहता है, यानी कि आधा शरीर अंदर और आधा क्या रहता है? बाहर की तरफ लटका रहता है। तो इसका भी आपको ध्यान में रखना है। सुंडी अपने शरीर को फली में दसाकर दानों को खाती रहती है तथा आधा शरीर बाहर और आधा अंदर की तरफ लटका रहता है। और इसमें आपको पता है गिडार अपने जीवन काल में पांच बार त्वचा निर्मोचन करती है, जिसमें एक से बीस दिन में पूर्ण विकसित हो जाती है। क्या हो जाती है? पूर्ण विकसित हो जाती है। कितने दिन में पूर्ण विकसित हो जाती है? एक से बीस दिन में पूर्ण विकसित हो जाती है। और पूर्ण विकसित सुंडी की लंबाई 35 एम एम होती है और सुंडी कर्मी कोष में परिवर्तित होने पर, सुंडी कर्मी कोष में परिवर्तित होने पर फैले फलियों से निकलकर भूमि में आठ से बारह सेंटीमीटर की गहराई में जाकर मिट्टी का खोल बनाकर कोष अवस्था में बदल जाती है और साधारण अवस्था में कोष अवस्था आठ से पंद्रह दिन में पूर्ण हो जाती है। कोष अवस्था का मतलब होता है फ्यूपा, और फ्यूपा अवस्था में क्या हो जाती है? बदल जाती है। अब इसके प्रबंध के मैनेजमेंट के बारे में डिस्कस करते हैं। इसका क्या मैनेजमेंट है? गर्मियों के दिनों में, यानी कि हम बात करें गर्मियों के दिनों में, कौन से दिनों में?
गर्मियों के दिनों में, गर्मियों के दिनों में मई जून माह में खेतों में गहरी जुताई, गहरी जुताई करने से भूमिगत प्यूपा जो होते हैं वे लट होते हैं, प्रौढ़ बाहर आ जाने से जैविक जो होते हैं परभक्षी और परजीवी, परभक्षी और परजीवी अजैविक तापक्रम कारकों के कारण ये नष्ट हो जाते हैं। ये क्या हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। हम बात करें गर्मियों के दिनों में ये खेतों में गहरी जुताई करने से भूमिगत कोशितों जो होते हैं, लट होती है, प्रौढ़ होती है, वो बाहर आ जाने से जैविक परभक्षी और परजीवी अजैविक तापक्रम कारकों के कारण ये क्या हो जाती है, नष्ट हो जाती है। और खेतों में प्रकाश पोष और फिरोमोन फिरोमोन पोष लगाकर फल भेदक वयस्कों को आकर्षित कर नष्ट कर देना चाहिए। यानी कि हम बात करें खेतों के अंदर हमें क्या लगाना चाहिए, एक तो लाइट ट्रैप लगाना चाहिए और एक फिरोमोन ट्रैप लगाना चाहिए। क्या लगाना चाहिए, लाइट ट्रैप लगाना चाहिए। खेतों में प्रकाश पोष और फिरोमोन पोष लगाकर फल भेदकों के वयस्कों को आकर्षित कर क्या कर देना चाहिए, नष्ट कर देना चाहिए। आगे हम बात करेंगे फल छेदक कीट का नियंत्रण पीले संतरे रंग के गेंदा व अफ्रीकन लंबी प्रजातियों को पोष फसल के यानी कि प्रकाश पोष फसल के रूप में उगाकर किया जाता है। यानी कि हम बात करें तो जैसे कि इस खेत टमाटर के खेत के चारों तरफ हमने ये टमाटर लगा हुआ है बीच के, और ट्रेप क्रॉप जिसको बोलते हैं, ट्रेप क्रॉप बोलते हैं, फंदा फसलें, और इसके चारों तरफ हमने किसके लगा दी, गेंदा की फसलें लगा दी। किसकी लगा दी, गेंदा की। तो वो एक तरीके से हम क्या करें, ट्रेप फास्ट फसलें जिसको हम कहते हैं ट्रेप क्रॉप, यानी कि बॉर्डर के चारों तरफ हमने क्या लगा दिया, गेंदा लगा दिया और बीच में हमने टमाटर लगा दिया। तो गेंदे पर ही नुकसान पहुंचाएगी, टमाटर पर नहीं पहुंचाएगी। गेंदे पर ही क्या करेगी, नुकसान पहुंचाएगी और टमाटर पर, हाँ, गेंदा और टमाटर को कतारों में, गेंदा और टमाटर यानी कि एक कतार आपने गेंदे की लगा दी तो चौदह कतार आप किसकी लगा दो, टमाटर की। जैसे कि ये खेत है, इस खेत के अंदर हम ट्रेप क्रॉप के रूप में इस तरीके से बोलते हैं, एक आपने गेंदा की लगा दी, इसलिए बाद चौदह जो है वो टमाटर की लगा दी, फिर एक आपने गेंदे की लगा दी, फिर चौदह। तो इस तरीके से ट्रेप क्रॉप जिससे जो गेंदा होता है उसी के ऊपर आकर्षित होते हैं कीट और वहां पर क्या हो जाते हैं, मर जाते हैं। रासायनिक प्रबंध के बारे में हम बात करेंगे, रासायनिक प्रबंध के बारे में डिस्कस करते हैं। खड़ी फसल में फल भेदक कीट का नियंत्रण करने के लिए मेलाथियोन पांच प्रतिशत या क्यूनोफोस एक पॉइंट पांच प्रतिशत चूर्ण का 20 से 25 केजी प्रति हेक्टेयर की दर से बुरखाव या फसल को पुषित अवस्था में क्यूनोफोस एक पॉइंट पच्चीस लीटर का प्रति हेक्टेयर की दर से छिड़काव करना चाहिए। छिड़काव 15 दिन के पश्चात पुनः करना चाहिए। यानी कि इस तरीके से हमारे को क्या करना चाहिए, आपको रासायनिक प्रबंध के रूप में आपको क्लोरोपायरोपोस, मेलाथियोन, ये सारी चीजें मुख्य रूप से इसमें जो आपने ट्रेप क्रॉप के बारे में मैंने आपको बताया वो इंपॉर्टेंट है।
तो खड़ी फसल में फल भेदक कीट का नियंत्रण करने के लिए मेलाथियोन या क्यूनोलोफोस एक पॉइंट पांच प्रतिशत चूर्ण बीस से पच्चीस केजी प्रति हेक्टेयर की दर से बुरखाव या फसल को पुषित अवस्था में क्यूनोलोफोस एक डेढ़ लीटर की प्रति हेक्टेयर की दर से हमारे को क्या करना चाहिए, छिड़काव करना चाहिए। अब आगे हम देखेंगे स्टेम बोरर। किसके बारे में बात करेंगे? स्टेम बोरर के बारे में बात करेंगे, यानी कि हम बात करने वाले हैं अगली क्लास के अंदर स्टेम बोरर के बारे में। अब स्टेम बोरर के बारे में क्या डिस्कस करने वाले हैं? गेहूं का तना छेदक कौन सा, गेहूं का तना छेदक के बारे में हम डिस्कस करेंगे। और गेहूं के तने छेदक के बारे में हम क्या क्या डिस्कस करेंगे, एक तो इसका वैज्ञानिक नाम देखेंगे, सेसमिया इन्फेरेफेरेंस देखेंगे, गण इसका लेपिडोपटेरा है, कुल इसकी क्या है, नोक्ट्यूडी इसकी क्या है, कुल है, तो इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो आज की इस क्लास में हमने ये देखो क्या क्या पढ़ा है, एक बार वापस रिवाइज कर लेते हैं। आज की क्लास में हमने क्या क्या पढ़ा है उसके बारे में रिवाइज कर लेते हैं। देखो सबसे पहले हमने क्लासिफिकेशन देखा, क्या देखा, क्लासिफिकेशन। और क्लासिफिकेशन में वेस्क आपको दिखाई दे रहा है, वेस्क आपको दिखाई दे रहा है, इसमें आसानी से आपको दिखाई दे रहा है। और उसके बाद में वैज्ञानिक नाम हेलिकोर्पा आर्मीजेरा दे रखा है, गण इसमें लेपिडोपटेरा दे रखा है, कुल इसमें नोक्टियोडी दे रखी है। सर्वभक्षी और सर्वव्यापी नासी कीट है, ये मैंने आपको बता दिया। अमेरिका में इसे कॉटन वोलवर्म के नाम से जाना जाता है। फिर मैंने आपको बताया इसके लक्षण के बारे में। लक्षण मैंने क्या बताया कि इसके जो वयस्क होता है वो जैतूनी दूसर और लाल भूरे रंग का होता है, रात्रिचर प्रणाली होता है। देखो लाल भूरे रंग का जैतूनी कलर का होता है, रात्रिचर प्रणाली होता है। उसके बाद में इसकी जो कैटरपिलर होती है, जो लट होती है, वो 35 mm लंबे होते हैं, mm में होते हैं, और हल्का पीला हल्का भूरा रंग होता है, ध्यान रखना, हल्का पीला और हल्का हरा, हल्का भूरा पीला भूरा रंग का होता है। और इस तरीके से पार्श्व लंबवत पट्टियां पाई जाती है। क्या पाई जाती है? पार्श्व लंबवत पट्टियां पाई जाती है। पोषक पौधे होस्ट प्लांट के बारे में डिस्कस करें तो चना, मटर, कपास, अरहर, मक्का के कच्चे बूटे, जवार, सूरजमुखी, भिंडी, टमाटर तथा तंबाकू आदि इसके प्रमुख पोषी होते हैं। आगे हम बात करें कैसे नुकसान पहुंचाती है ये कीट। लगभग पूरे वर्ष में सक्रिय रहता है। प्रारंभ में इस कीट की लटें चने की पत्तियों को, <coughs> कोमल टहनियों को नुकसान पहुंचाती है तथा बाद में कलियों, फूलों तथा फलियों को पर क्या करती है, आक्रमण करती है। <coughs> फसल में फलियां आ जाने पर सुंडी छिद्र के अंदर घुसकर, ये मैंने सारे करैक्टरिस्टिक्स आपको अच्छे से बता दिए इस तरीके से ये कि फसल में फलियां आ जाने पर सुंडी छिद्र के अंदर घुसकर क्या करती है, नुकसान पहुंचाती है और दानों को क्या कर जाती है, खा जाती हैं। इनके बारे में मैंने आपको अच्छे से बता दिया। पहला इस डायग्राम मैंने आपको इस तरीके से बताया, देखो पत्तियों के अंदर। सेकंड डायग्राम मैंने ये फलियों के ऊपर चली जाती है। थर्ड डायग्राम में हमने इस तरीके से फलियों के ऊपर छेद कर देती है और ये अंदर प्रवेश कर जाती है और आधा बाहर आधे बाहर की तरफ होती है। इस तरीके से आपको देखी है, दिखाई दे रही है। और इन सारे लक्षणों के बारे में मैंने आपको अच्छे से बता दिया है।
आगे हम डिस्कस करने वाले हैं, ये सभी दानों को नष्ट कर फलियों को क्या कर देती है, खोखली कर देती है। सारी चीज मैंने आपको अच्छे से बता दी है। टमाटर में सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाती है, 30 से 60% फल को खराब कर देती है। देखो इस तरीके से टमाटर के अंदर प्रवेश करके टमाटर का अंदर का गुद्दा जो होता है उसको खाकर क्या कर देती है, चटमट नष्ट कर देती है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। आगे हम बात करने वाले हैं जीवन चक्कर के बारे में। जीवन चक्कर के बारे में हमने क्या बात की कि चने की फसल में प्रौढ़ शलभ नवंबर के प्रारंभ में दिखाई देने लगते हैं और इसी समय मादा शलभ मैथुन की क्रिया कर पौधे की कोमल शीर्ष टहनियों और पत्तियों, कलिकाओं, फूलों पर अलग अलग अंडे देती हैं। <coughs> एक मादा अपने जीवन काल में लगभग 500 से 1000 अंडे देती हैं और इस अंडों में 2 से 4 दिन में शिशु सुंडी से निकल जाते हैं। तो इस तरीके से मैंने आपको बता दिया है। ये लाइफ साइकिल के बारे में मैंने आपको बताया है कि लाइफ साइकिल क्या है। लाइफ साइकिल के बारे में मैंने बता दिया है। पोड बोरर, हेलिकोर्पा आर्मी जेरा, इसमें एडल्ट हैं, उसके बाद में अंडे देती है, अंडे देने के बाद में लार्वल स्टेज में जाती है, लार्वल स्टेज में फ्यूपा में जाती है और इस तरीके से ये क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है। <coughs> इसके बाद में सुंडी अपने सिर को फली में दसाकर दानों को खाती है तथा आधा शरीर बाहर और आधा अंदर की तरफ लटका रहता है। गिडार अपने जीवन काल में 5 बार त्वचा निर्मोचन करती है, जिससे 1 से 20 दिन के अंदर पूर्ण विकसित हो जाती है। इन सब के बारे में मैं डिस्कस कर चुका हूं, अच्छे से आपको समझा चुका हूं। और इस तरीके से इसमें पहले सबसे पहले प्रबंध के बारे में बात की मैंने कि किस तरीके से इनमें प्रबंध करना चाहिए, और प्रबंध करने के बाद में मैंने इसका मैनेजमेंट इस तरीके से आपको बताया। फली छेदक कीट का पीले संतरे रंग के गेंदा और ट्रेप क्रॉप लगाकर इसका नियंत्रण किया जा सकता है। कौन सी क्रॉप लगाकर? ट्रेप क्रॉप लगाकर। <coughs> अब हम बात करने वाले हैं वीट स्टेम बोरर के बारे में। वीट स्टेम बोरर जो होता है उसको गेहूं का तना छेदक कहते हैं। गेहूं का क्या कहते हैं? तना छेदक कहते हैं। और इंपॉर्टेंट है ये भी। और इसमें हम बात करें तो सबसे पहले वैज्ञानिक नाम के बारे में, सेसमिया इन्फ्रेंसेंस, याद रखना इसका वैज्ञानिक नाम क्या है, सिसेमिया, सिसेमिया इन्फ्रेंसेंस है। सिसेमिया इन्फ्रेंसेंस किसको बोलते हैं? वीट स्टेम बोरर का, वीट स्टेम बोरर का, वीट स्टेम बोरर का साइंटिफिक नाम क्या है? सिसेमिया इन्फेरेंस। गण क्या है? लेपिडोपटेरा। गण कौन सा है इसका? लेपिडोपटेरा। कुल कौन सी है इसका? नोक्टियोडी। कुल कौन सा है इसका? नोक्टियोडी। नोक्टियोडी इसका क्या है? कुल है। इस कीट को गुलाबी सुंडी के नाम से भी जाना जाता है। इस कीट को पिंक वोलवर्म के नाम से भी जाना जाता है। तो आपको बताया कि पिंक वोलवर्म से कौन से कीट को जाना जाता है, तो इसको जाना जाता है कौन से? पिंक वोलवर्म के नाम से वीट स्टेम बोरर को। कौन से को? वीट स्टेम बोरर को।
तो वीट स्टेम बोरर के बारे में हम बात कर रहे हैं। उसके बाद में हम बात करें आगे, भारत, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश, बिहार और राजस्थान, तमिलनाडु में ये पाया जाता है। कहां पाया जाता है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान, तमिलनाडु में इसका प्रकोप ज्यादा होता है। और आपको पता है वीट का सबसे ज्यादा प्रोडक्शन मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और राजस्थान में होता है। गेहूं का प्रोडक्शन इन्हीं में सबसे ज्यादा होता है। तो इन्हीं के बारे में हम बात करेंगे। फिर कल वाली क्लास में इसमें लक्षण के बारे में बात करेंगे। प्रौढ़ कीट सफेद भूरे रंग का होता है, जिसमें 10 से 12 एम एम लंबा होता है और पंख का विस्तार 18 से 20 एम एम का होता है। पंख का विस्तार हम देखें तो कितने